रांची के मंत्री alamgir alam के करीबी से बरामद कैश पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निशाना साधा है। उन्होंने हमला करते हुए कहा है कि आज टीवी खोल के देखिए, झारखंड में नोटों के पहाड़ आपको मिल रहे हैं।
अपने इस सेवक को अवसर दिया। मैं तो गरीब मां का बेटा हूं, तो मुझे गरीब गरीब का दर्द समझ आता है। मैंने कहा मैं रुपया एक भेजूंगा, एक पाई भी किसको खाने नहीं दूंगा, और जो खाएगा वो जेल जाकर के खाना खाएगा, जेल की रोटी चबाएगा। आपने देखा होगा, अभी घर जाओगे तो टीवी पे देखना, आज यहां पड़ोस में झारखंड में नोटों के पहाड़ मिल रहे हैं, नोटों के पहाड़। लोगों ने चोरी किया, माल पकड़ रहा है मोदी वहां।
और रांची में ed की कार्रवाई के बाद बीजेपी कांग्रेस पर हमलावर हो गई है और कहा है कि झारखंड की तस्वीर अब पूरी दुनिया ने देख लिया है कि कैसे एक मंत्री के सचिव के सहायक के यहां से करोड़ों के कैश बरामद हुए हैं।
वो आलम साहब ने वो काम किया है कि पूरे आलम में उनकी जो बात गई है, तो इससे एक बात बहुत समझ लीजिए। ये राहुल गांधी जो कहते थे ना कि मैं आऊंगा, सर्वे करूंगा और फिर संपत्ति का बंटवारा कर दूंगा, क्रांतिकारी कदम उठाऊंगा। अब ed के सर्वे में दिख रहा है कि संपत्ति का बंटवारा किस ढंग से हो रहा है। मतलब मंत्री तो छोड़िए, मंत्री के निजी सचिव तो छोड़िए, निजी सचिव के नौकर के यहां करोड़ों मिल रहे हैं। तो देश की जनता को समझना चाहिए कि ये तथाकथित संपत्ति के बंटवारे की तथाकथित क्रांति के बारे में अगर कोई उनके मन में भ्रांति हो देश में तो वो स्पष्ट हो जानी चाहिए।